हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए Falooda Kulfi की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसमें हम बनाएंगे Falooda, रबड़ी और साथ ही जैली, और ये तीनों ही चीज़ें बहुत आसान तरीके से बनाएंगे और बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक चम्मच सब्जा के बीज ले लेंगे। इसे तुकमलंगा या तुकमरिया भी कहते हैं, और इसे इस बाउल में डाल देंगे। साथ ही इसमें एक कप पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे एक साइड में रख देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाएंगे। और इनकी जो तासीर होती है काफ़ी ठंडी होती है, तो इन्हें हमें गर्मियों में यूज़ करना चाहिए। Falooda Kulfi बनाने के लिए अब हम Falooda बनाएंगे। इसके लिए हमने आधा कप कॉर्नफ्लावर लिया है, इसे cornstarch भी कहते हैं। आप चाहें तो इसकी जगह ararot भी ले सकते हैं। साथ ही इसमें दो कप पानी डाल देंगे, यानी हमने आधा कप कॉर्नफ्लावर लिया है और दो कप पानी, यानी कॉर्नफ्लावर का चार गुना आपको पानी लेना है। और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स इसलिए करना है ताकि जो कॉर्नफ्लावर या ararot जो भी चीज़ होती है वो नीचे तले में जाकर बैठ जाती है, चिपक जाती है, तो इसे अच्छे से मिक्स कर दें। अब इस मिक्सचर को गैस पर पकाने से पहले हम कुछ तैयारी कर लेंगे, क्योंकि ये मिक्सचर लास्ट में बहुत जल्दी सेट होने लग जाता है। इसके लिए मैंने यहाँ पर ये बोल में पानी लिया है, ये मैंने ठंडा पानी लिया है। साथ ही मैं इसमें कुछ बर्फ़ के टुकड़े डाल दूंगी, क्योंकि हमें जो पानी चाहिए बहुत एकदम चिल्ड चाहिए। आप चाहें तो इसे फ्रीज़र में भी रख सकते हैं उतनी देर तक के लिए। Falooda बनाने के लिए अब मैं ये मशीन यूज़ करूँगी, इसे Sev Maker कहा जाता है और ये मार्केट से आसानी से मिल जाती है। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। इसके साथ अलग अलग तरह की कई सारी जाली मिलती हैं, जिससे आप अलग अलग डिज़ाइन में, पैटर्न में बिस्किट्स और नमकीन बना सकते हैं। Falooda बनाने के लिए हम बारीक जाली का यूज़ करेंगे, इससे Falooda एकदम परफेक्ट और एकदम मार्केट जैसा बनता है। और अब ये जो कॉर्नफ्लावर और पानी का मिक्सचर हमने तैयार किया था, इसमें एक चम्मच चीनी डाल देंगे ताकि जो Falooda है हल्का सा मीठा बनेगा। और इसे दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे गैस पर रख देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। आप ध्यान रखें क्योंकि ये जो मिक्सचर है बहुत जल्दी गाढ़ा होने लग जाता है, नीचे जल्दी से ही चिपकने भी लग जाता है, तो आप इसे नॉन स्टॉप चलाते रहें। और ये देखिए जो मिक्सचर है हल्का हल्का नीचे से गाढ़ा हो रहा है, तो हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये देखिए मिक्सचर जो है हल्का सा वाइटिश हो गया है। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक ये मिक्सचर बिल्कुल पूरा अच्छी तरह से ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाता, क्योंकि अगर आप इसे कम पकाएंगे तो जो Falooda है वो बहुत जल्दी टूटने लग जाएगा, यानी आप उसे हाथ लगाएंगे या डालने के लिए जैसे उठाएंगे तो वो टूटने लग जाएगा। और अगर आप इस मिक्सचर को अच्छे से पकाएंगे एकदम ट्रांसलूसेंट होने तक और अच्छे से गाढ़ा होने तक, तो ये जो Falooda बनेगा बहुत बढ़िया बनेगा, यानी इतनी जल्दी से नहीं टूटेगा, कम से कम हाथ लगाने से नहीं टूटेगा और ये खाने में भी एकदम परफेक्ट बनेगा। ये देखिए इस मिक्सचर को मैंने टोटल सात मिनट तक पकाया है और ये देखिए ये जो अच्छे से गाढ़ा हो चुका है और एकदम ट्रांसलूसेंट हो चुका है और ये एकदम परफेक्ट इसकी कंसिस्टेंसी है। तो अब मैं यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इस मिक्सचर को मैं तुरंत ही इस Sev Maker में डाल दूंगी। मिक्सचर के ठंडा होने की वेट नहीं करनी है, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद सेट हो जाएगा, फिर अच्छे से Falooda नहीं बन पाएगा। गरम गरम ही इसमें डाल देंगे और जो थोड़ा सा मिक्सचर बच गया है उसे हम ढक देंगे और तुरंत ही हम इस सेव मशीन से इस तरह से हम ठंडे पानी में, एकदम चिल्ड पानी में ये Falooda बना लेंगे। और ये काम आप बहुत जल्दी जल्दी करें ताकि ये मिक्सचर है अच्छे से जम ना जाए। लेकिन अगर आपका मिक्सचर जम भी जाता है तो आप इसे दोबारा से गर्म करके फिर आप इसे Falooda बना सकते हैं। लेकिन अगर आपको मिक्सचर गर्म भी करना पड़े तो आप इसे अभी तुरंत ही गर्म करके यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए हमारा Falooda बनकर तैयार है। अभी हम इसे नहीं छेड़ेंगे, इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि Falooda अच्छे से सेट हो जाएगा। उसके बाद हम इसे यूज़ करेंगे। Falooda Kulfi बनाने के लिए अब हम गाढ़ी मलाईदार Rabdi तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने गैस पर आधा लीटर दूध उबलने के लिए रखा है। ये फुल क्रीम दूध है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। इसे जल्दी गाढ़ा करने के लिए मैं यहाँ पर चार चम्मच मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। इससे ये दूध बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाएगा और जो काफ़ी रिच बनेगा। अगर आप मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो आप दो की जगह तीन कप दूध ले लें और उसे लगातार चलाते हुए इसी तरह से बस गाढ़ा करना है आपको। और अब इसमें एक चम्मच कटे हुए बादाम डाल देंगे और थोड़े से कटे हुए पिस्ता डाल देंगे। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, यानी आप इसके बिना भी बना सकते हैं। साथ ही इसमें मीठे के लिए मैं यहाँ पर तीन चम्मच चीनी डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह मिश्री या फिर देसी खांड भी डाल सकते हैं। चीनी डालने के बाद इस मिक्सचर को बस थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे। और ये देखिए मिक्सचर काफ़ी गाढ़ा हो गया है। ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे। पहले हम इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। उसके बाद मैं इसे इस बोल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और अब इस मिक्सचर को 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दें या फिर 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रखकर एकदम ठंडा कर लें, क्योंकि ये मिक्सचर जितना ज़्यादा ठंडा होगा उतनी ही आपकी Falooda Kulfi बहुत टेस्टी बनेगी। Falooda Kulfi में डालने के लिए अब हम Orange jelly तैयार करेंगे। इसके लिए हमने एक कप पानी लिया है, इसे गैस पर गर्म कर लेंगे। और जैसे मैं ये Orange jelly डाल रही हूँ, आप चाहें तो किसी भी फ्लेवर की जैली तैयार कर सकते हैं। अब ये गर्म पानी में हम ये जैली का पैकेट डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब जिस बर्तन में भी आप जैली को सेट करना चाहते हैं उसमें ये मिक्सचर डाल देंगे। पहले हम इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगी। और ये देखिए जैली अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम इसे इस तरह से पीसेस में काट लेंगे। और ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी जैली अच्छे से सेट हो चुकी है। और बाकी की बची हुई जैली को आप किसी भी डेजर्ट में यूज़ कर सकते हैं या फिर बच्चों को दे सकते हैं, बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं। और ये देखिए Falooda भी कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है और साथ ही ये सब्जा के बीज भी अच्छे से फूल गए हैं। अब हम ये ग्लास ले लेंगे। इसमें सबसे पहले मैं इस तरह से रूह अफ़ज़ा से इसे थोड़ा सा गार्निश कर दूंगी और साथ ही इसमें ये तीन से चार चम्मच Falooda के सेव डाल देंगे। इसके ऊपर दो चम्मच रूह अफ़ज़ा डाल देंगे और साथ ही इसके ऊपर दो चम्मच सब्जा के बीज डाल देंगे। और अब हम इस पर गाढ़ी गाढ़ी मलाईदार रबड़ी डाल देंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही शानदार आता है। तकरीबन चार से पाँच चम्मच हमने इसमें डाल दिया है और तैयार की हुई जैली डाल देंगे इसके ऊपर। और अब इसमें थोड़े से कटे हुए काजू और बादाम डाल देंगे, थोड़ा सा Falooda डालेंगे, फिर से रबड़ी डालेंगे और इसे कटे हुए पिस्ता और साथ ही जैली के साथ गार्निश कर देंगे। इसमें जो मैं लेयरिंग कर रही हूँ मैं अपनी पसंद से कर रही हूँ, आप इसमें लेयरिंग अपनी पसंद से कर सकते हैं। यानी अगर आप चाहें तो इसमें जैली के बिना भी बना सकते हैं। अगर आप जैली नहीं बनाना चाहते हैं इसमें फ्रूट डालना चाहते हैं तो आप इसमें फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। ये देखिए, अगर मैं दूसरा ग्लास बना रही हूँ तो मैं फ्रूट्स के साथ बना रही हूँ। इसके लिए मैंने फिर से पहले Falooda डाला है, फिर रूह अफ़ज़ा डाला है थोड़ा सा। आप चाहें तो रूह अफ़ज़ा की जगह खर शरबत या जो भी आपको ड्रिंक पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। साथ ही इसमें एक चम्मच सब्जा के बीज डाल देंगे। अब मैं इसमें कटे हुए फ्रूट्स डाल रही हूँ, जिसमें मैं अंगूर और सेब डाल रही हूँ। आप चाहें तो स्ट्रॉबेरी डाल सकते हैं, मैंगो डाल सकते हैं। अब मैं इसमें पाँच से छः चम्मच रबड़ी डाल रही हूँ। साथ ही इसके ऊपर थोड़ी सी जैली डाल दूँगी और थोड़ा सा Falooda डाल देंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा रूह अफ़ज़ा डाल देंगे और फिर से रबड़ी डाल रही हूँ। और अब इसे कटे हुए पिस्ता, काजू और बादाम के साथ गार्निश कर दूंगी और थोड़ी सी जैली के साथ भी गार्निश कर रही हूँ। तो मैंने इसे अपनी पसंद से गार्निश किया है। आप किसी भी तरह से लेयर्स कर सकते हैं, किसी भी तरह से इसे गार्निश कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे सिर्फ फ्रूट्स के साथ बना सकते हैं, ड्राई फ्रूट के साथ बना सकते हैं, बिना जैली के या फिर किसी भी फ्लेवर की जैली के साथ, या फिर आ, इसमें आइसक्रीम डाल सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है, आप इसे किस तरह से लेयर करना चाहते हैं, किस तरह से इसे बनाना चाहते हैं। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बेहद पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।